Yes students, we are doing worksheet 5 and yesterday we had done question number 1 and we had done A part and B part of question number 2 also. और ये वाला जो पार्ट है बेटे सी पार्ट, ये मैंने आपको एज अ होमवर्क दिया था। So I will provide you the PDF of these four question, part C, part D, part E and part F. ठीक है, तो ये क्वेश्चंस मेरे पास ये हैं यहाँ पे। जिस तरह से आपने पहले ए और बी पार्ट किए थे सेम वैसे ही आपने इसको करना है। तो इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी आज, ठीक है। और हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Today we will do the next question. This is the question number 3। Perform the following subtraction and check the answer. बेटे सब्ट्रैक्शन तक तो ठीक है कि आपको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। अब आगे का वर्क क्या है यहाँ पे, एंड चेक द आंसर, ये चीज आपके लिए नहीं है, ठीक है। तो आंसर को हम कैसे चेक करेंगे, जो हमने सब्ट्रैक्ट करके जो निकाला है आंसर, उसको हम कैसे चेक करेंगे कि वो सही है या गलत है। तो उसके लिए भी बेटे एक रूल होता है, ठीक है। तो वो चीज आपने आज समझनी है इस क्वेश्चन नंबर 3 में। अब आप ये देखिए, जैसे कि मेरे पास ये क्वेश्चन है नोटबुक में देखिए ए पार्ट, यहाँ पे आपको ए पार्ट ये गिवन है, ठीक है। इस नंबर में से मुझे इसको सब्ट्रैक्ट करना है, जिसके आगे बेटे माइनस साइन लगा है दैट मीन्स वो छोटा नंबर है और उसी को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, और पहले वाला नंबर बड़ा है, ठीक है ना, क्योंकि इस नंबर में से ये सब्ट्रैक्ट हो रहा है। 9347 बड़ा है माइनस 1251, क्लियर। जिसके आगे माइनस का साइन लगा है ये क्या है, छोटा नंबर, तो इसको हमने नीचे लिखना है, और जो पहले वाला है वो बड़ा है, उसको हमने ऊपर लिखना है, क्लियर। अब इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और सब्ट्रैक्ट करके अपना आंसर चेक भी करेंगे। अब देखो इसको कैसे करना है। 7 माइनस 1 दिस इज 6, उसके बाद 4 में से 5 नहीं जाएँगे, then what we will do, we will take carry from 3 और ये 2 बन जाएगा और ये बन जाएगा आपका 14, ठीक है। और 14 में से बेटे आपने 5 को माइनस करना है, then you will get 9। Fingers पे काउंटिंग करेंगे और सब्ट्रैक्शन के केस में आपने बैकवर्ड पीछे की तरफ चलना है फिंगर्स पे, ठीक है। 2 minus 2 this is 0 and 9 minus 1 this is 8, तो आपके पास ये आया नंबर 8096, ठीक है, 8096। तो इस नंबर को आपने क्या करना है, इसमें ऐड करना है जो आपने सब्ट्रैक्ट किया था, ये, ये वाला पार्ट, छोटे वाला नंबर, इसमें, इसमें से आपने क्या करना है, इसको जब आप ऊपर लिखेंगे और इस वाले नंबर को साथ में लिखेंगे, आपने दोनों को ऐड करना है। बात समझ में आई? फर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करा, बड़े में से छोटा माइनस करा, मेरे पास ये आया। इसमें मेरे को ऐड करना है छोटे वाला, जिसको आपने माइनस करवाया था, बड़े वाले में से माइनस करवाया था, ठीक है, वो वाला नंबर हम ऐड करेंगे, यानी कि बेटे ये दोनों नंबर ऐड कर देंगे, ठीक है, दोनों नंबर हम ऐड करेंगे यहाँ पे और प्लस का साइन लगाएँगे और ऊपर लिखेंगे चेक। बिल्कुल ठीक इसके सामने आपने इसी लाइन में लिखना है। इतना डिस्टेंस देके ना इसी लाइन में आपने लिखना है। और ऊपर हेडिंग देनी है बेटे चेक और बीच में एक लाइन छोड़ेंगे कैरी के लिए। क्लियर? अब हम इसको ऐड करके देखते हैं। अगर ऐड करने के बाद हमारे पास ये वाला नंबर आ जाता है, जो बड़े वाला नंबर है ये, that means हमारी सब्ट्रैक्शन सही है। अगर नहीं आएगा सेम, that means हमने कुछ मिस्टेक की है, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं गलती है। ठीक है, तो इसको ऐड करके देखते हैं। Six plus one this is seven, five, five plus nine this is fourteen, fourteen का फोर और one carry, two plus one this is three and eight plus one this is nine. तो nine thousand three hundred forty seven, nine thousand three hundred forty seven ये आ गया ना बेटे, सेम आ गया हमारे पास नंबर। ये जो बड़े वाला नंबर था ये सेम आ गया हमारे पास, यानी कि ये वाली जो चीज है हमारे पास ये आ गई, सेम आ गई, दोनों सेम है, है ना। तो इसका मतलब हमारी सब्ट्रैक्शन बिल्कुल सही है। अब आपको कुछ समझ में आया होगा कि मैं आपको क्या समझाना चाह रही हूँ। सबसे पहले तो हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो भी आया उसको छोटे वाला जो नंबर है इसमें ऐड करके देखेंगे। चलो बी पार्ट देखते हैं। टू में से वन गए, this is one, nine minus two this is seven, seven minus three this is four and six minus four this is two. इसको मैंने यहाँ टॉप पे लिखना है और ये जो मैंने माइनस करवाया था छोटे वाला नंबर इसको हम यहाँ लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे, एक लाइन छोड़नी है बेटे ऊपर और उसके ऊपर लिखना है चेक। ठीक है, सिमेट्री आपकी प्रॉपर होनी चाहिए। मैथ्स में बेटे सिमेट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको काम तरीके से करना नहीं आया that means आपको मैथ्स करना नहीं आ रहा। ठीक है, सब्ट्रैक्शन एडिशन वो बाद की बात है, पहले आप अपना वर्क नीट एंड क्लीन करेंगे, सिमेट्री में लिखेंगे बिल्कुल प्रॉपर। ठीक है, चलो अब हम ऐड करते हैं। One plus one this is two, seven plus two this is nine, four plus three this is seven, two plus four this is six. तो six thousand seven hundred ninety two यही वाला नंबर है ना बेटे, सेम आ गया हमारे पास, ये आ गया ना सेम हमारे पास। आप ये एरो लगाना चाहते हो तो लगा लो, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं है। ये मैं आपको समझाने के लिए एरो दिखा रही हूँ। Clear? Now see the C part. इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करा, that means ये छोटा नंबर है जिसके साथ माइनस का साइन लगा है, इसको हम नीचे रखेंगे, इस वाले को हमने ऊपर लिखना है। ठीक है, अब हम माइनस करते हैं। सिक्स में से सेवन नहीं जाएंगे, फोर से कैरी लेंगे, फोर क्या बन गया थ्री और ये बन गया बेटे सिक्सटीन। क्लियर? अब सिक्सटीन में से आपने सेवन को माइनस करना है, you will get nine. Clear? Three में से सेवन नहीं जाएंगे, हम क्या करेंगे, फाइव से कैरी लेंगे और ये बन गया फोर और ये बन गया थर्टीन। और थर्टीन में से जब हम सेवन को माइनस करेंगे we will get six.
फोर में से सेवन नहीं जाएँगे, टू से कैरी लेंगे, ये बन गया वन और ये बन गया फोर्टीन। फोर्टीन में से सेवन गए सेवन, वन में से वन गए जीरो, सिक्स में से सिक्स गए zero. So we get here seven hundred sixty nine. ठीक है, तो seven hundred sixty nine top पे लिखा हमने और जो हमने सब्ट्रैक्ट करवाया था उसको हमने यहाँ लिख दिया। अब इन दोनों को क्या करेंगे बेटे, ऐड करेंगे। ऐड करके अगर हमारे पास ये वाला नंबर आता है बड़े वाला, ये जो हमने ऊपर लिखा था, that means हमारी जो सब्ट्रैक्शन है वो सही है। तो यहाँ पे एक चीज का ध्यान देना बेटे, वंस प्लेस के नीचे वंस प्लेस, टेंस प्लेस के नीचे टेंस प्लेस, हंड्रेड प्लेस के नीचे हंड्रेड प्लेस। अब सेवन सिक्स नाइन को आप इधर नहीं लिखोगे, यहाँ पे नहीं लिखोगे, वो गलत हो जाएगा। ठीक है, वंस टेंस हंड्रेड है ना बेटे, तो आपने इसको इसी तरीके से लिखना है और यहाँ पे आप जीरो जीरो लिख दो। ठीक है, खाली जगह है उसको जीरो से फिल कर दो। अब आप प्रॉपरली इसको आराम से ऐड कर सकते हो। तो nine plus seven this is sixteen, sixteen का सिक्स और one carry, six plus one seven and seven seven add होके क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। Seven plus seven fourteen and fourteen plus one this is fifteen, one plus one two और सिक्स प्लस जीरो सिक्स। तो मेरे पास आया sixty two thousand five hundred and forty six. तो यही आ रहा है ना हमारे पास sixty two thousand five hundred forty six, तो बिल्कुल सेम आ गया ये। क्लियर? इसी तरह से आपका डी पार्ट हो जाएगा। डी पार्ट देखिए यहाँ पे, इसको बेटे ध्यान से समझिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, क्योंकि एक के बाद एक कैरी हम ले रहे हैं। ये बड़े वाला ऊपर लिखेंगे, ये छोटे वाला नीचे लिखेंगे। अब देखो बेटे जीरो में से तो नाइन जाएगा नहीं, आगे सारे जीरोस हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो नाइनटीन है ना, इसको हम नाइनटीन कंसिडर कर रहे हैं बेटे, ठीक है। तो इसको हम क्या कर देंगे, एटीन बना देंगे। क्लियर? और ये क्या बन गया, टेन बन गया, लेकिन ये भी तो आगे कैरी देगा, ठीक है। तो ये बन जाएगा नाइन और ये बन जाएगा टेन। अगेन ये आगे कैरी देगा तो ये नाइन हो जाएगा और ये हो जाएगा टेन। ये भी आगे कैरी देगा तो ये नाइन हो गया और ये हो गया टेन। क्लियर? एक के बाद एक आपने किस तरह से इसको सेट करना है, कैसे कैसे कैरी लेना है, आगे से आगे कैरी जा रहा है, तो इस चीज का बेटे आप ध्यान देंगे, ठीक है। नाइनटीन में से एक मैंने इसको जीरो को दिया, ये बन गया टेन और ये बन गया एटीन। क्लियर? जब आप इसको टेन बनाओगे तो टेन में से एक हम फर्दर आगे भी तो देंगे, क्योंकि आगे जीरो है, हमें आगे भी तो सब्ट्रैक्शन करनी है ना, इसीलिए हम टेन में से एक इसको दे देंगे, ये नाइन हो जाएगा। और जब ये बेटे टेन बना तो इसको भी हम नाइन बना के वन आगे दे देंगे। फिर अगेन यही करेंगे हम, इसको भी हम नाइन बना के वन आगे दे देंगे, तो ये हमारे पास टेन आ गया। क्लियर? टेन में से नाइन गए, दिस इज वन, नाइन में से नाइन गए जीरो, नाइन में से नाइन गए जीरो, नाइन में से नाइन गए जीरो, एट में से एट गए जीरो और ये वन। क्लियर? तो हमने इसको यहाँ पे लिख दिया और जो हमने माइनस करवाया था उसको हमने यहाँ लिखा है, छोटे वाला नंबर। अब हम ऐड करेंगे, nine plus one this is ten, One carry, nine plus one ten, one carry, nine plus one ten, one carry, nine plus one ten, one carry, और one plus eight this is nine और ये वन। तो हमारे पास वही आ गया ना बेटे जो हमने ऊपर लिखा हुआ था, सेम नंबर आ गया हमारे पास, ठीक है, सेम नंबर है हमारे पास। So this become one lakh ninety thousand. Clear? Likewise आपके सारे क्वेश्चंस इसी तरह से हो जाएंगे। ई और एफ पार्ट बेटे आप खुद से ट्राई करेंगे, अपने आप आपने करना है, और जो इसका क्वेश्चन नंबर फोर है इसको हम फर्दर, अ, डिस्कस करेंगे ऑन मंडे। क्लियर?